Taxheal डॉट कॉम के यूट्यूब चैनल पर मैं CA SATBir SINGH आपका स्वागत करता हूं। रेगुलर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें ताकि जैसे ही हम कोई नया अपडेट डालें आपके पास इमीडिएटली यह अपडेट पहुंच जाए। इस GST news में हम लोग डिस्कस करेंगे कि यदि आप मल्टीपल इनपुट्स को यूज़ करते हैं जिन पे कि GST की रेट ज़्यादा है और आपकी आउटवर्ड सप्लाई पर GST की रेट कम है, यानी कि इनवर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर है, तो उस केस में GST का रिफंड किस प्रकार कैलकुलेट करना है। इसके लिए सीबीआईसी ने सर्कुलर नंबर 79/50/2018 GST issue किया है, जिसमें कि सीबीआईसी ने देखा कि GST ऑफिसर उस इनपुट टैक्स क्रेडिट का रिफंड देने से मना कर रहा है जहां पे कि जो इनवर्ट सप्लाई प्रोक्योर की गई है उसके ऊपर जो GST का रेट लगा है वह आउटवर्ड सप्लाई के GST के रेट के इक्वल है या फिर उससे कम है। मान लीजिए कोई व्यक्ति एक प्रोडक्ट वाई को सप्लाई करता है जहां पे कि GST के रेट 12% है, वैल्यू 3000 है और जो GST है वो 360 रुपये बन जाता है। इस प्रोडक्ट को बनाने के लिए वह दो प्रोडक्ट को यूज़ करता है, यानी कि इनपुट्स को यूज़ करता है, इनपुट ए और इनपुट बी। इनपुट ए पर GST की रेट 5% है और इनपुट बी पर GST की रेट 18% है। तो GST ऑफिसर यह कह रहा है कि इनवर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर के अंतर्गत रिफंड तभी मिलेगा यदि इनपुट के रेट आउटवर्ड से ज़्यादा हो। यदि यह रेट कम है तो इसका जो रिफंड है IGST GST के अंतर्गत वह क्लेम नहीं किया जा सकता, यानी कि जो रिफंड है 500 इंटू ट्वेंटी फाइव, ये GST ऑफिसर इसका रिफंड नहीं दे रहा था क्योंकि वह कह रहा था कि यहाँ पे जो GST के रेट है वो आउटवर्ड के ऊपर जो GST के रेट है उससे कम है, इसलिए इसे कंसीडर नहीं कर रहा था। यहाँ पे सीबीआईसी ने क्लैरिफाई किया है कि नेट आईटीसी के अंदर सभी आईटीसी जो इनपुट्स पे हैं उनका इनपुट टैक्स क्रेडिट आएगा, भले ही टैक्स रेट कुछ भी हो। इस प्रकार यहाँ पे एग्जांपल के थ्रू सीबीआईसी ने क्लैरिफाई किया है कि यहाँ पे जो इस एग्जाम्पल के अंतर्गत ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का रिफंड व्यक्ति क्लेम कर सकता है। इस प्रकार आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सीबीआईसी के द्वारा ये अलाउ किया गया है कि इनपुट्स पे GST के रेट कुछ भी हो, यदि आउटवर्ड पर GST के रेट कम है और इनपुट्स पर GST के रेट ज़्यादा है, यानी कि जो आईटीसी है वो ज़्यादा आ रहा है, तो उस केस में दोनों ही जो इनपुट्स यूज़ किए गए हैं भले ही GST का रेट कुछ भी हो उसको नेट आईटीसी में इंक्लूड किया जाएगा और अकॉर्डिंगली जो रिफंड है वो व्यक्ति को अलाउ किया जाएगा। इस सर्कुलर का लिंक इस GST news की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। आज की GST की न्यूज़ आपकी आपको कैसी लगी इसके बारे में हमें बताएं। लाइक करें और शेयर करें। जितना अधिक आप लाइक करते हैं और शेयर करते हैं उतनी ही अधिक हमें प्रेरणा मिलती है कि हम और भी अधिक अच्छी GST की न्यूज़ आप तक पहुंचा पाएँ।